नमस्कार मैं सिखा सिंग और आप देख रहे हैं जनहित आवाज ओनर किलिंग का मामला लगभग 10 दिन-15 दिन में आही जाता है कि बाप को बेटी का रिस्ता पसंद नहीं है तो बेटी का गला घोर दिया बाप को लरका पसंद नहीं है तो बेटी का गला घोर दिया आप ने अपनी जिन्दिगी में ना जाने कितने ओनर किलिंग के मामले देखे होंगे और कुछ दिन पहले भी एक पिता जो है अपनी बेटी के रिस्ते से ना खुस था और उसको फोन पे बात करते वह देख रहा था और उसको अपनी बेटी को उसने गोली मार दिया उससे पहले भी एक पिता अपनी बेटी को काट के सूट केस में हाईवे पे छोड़ के चला गया था ऐसे अंगीनत मामले आप रोजाना सुनते होंगे लेकिन एक ऐसा मामला है जो बिहार से आया है जो धर्म को और जाती को एक नया आयाम दे रहा है एक खार की एक खबर जिसे न्यूज 24 ने छापा है उसने लिखा है कि मुस्लिम लड़की को हिंदू लड़के से हुआ प्यार जुग गया पूरा गाउं सिर्फ माबाप नहीं परिवार नहीं समाज नहीं पूरा गाउं जुग गया उसको साधी कराने के लिए तो आप सोच सकते हैं आप परिकल्पना कीजी अगर ऐसा ही हर रिष्टे में हर बाप अपनी बेटी को समझे हर बाप हर परिवार अपने बच्चों को समझे की नहीं अगर ये प्रेम करते हैं तो इनकी साधी ये जहां पे खुस हैं हाँ हाला कि कभी-कभी बच्चे गलत भ गठरी डाल देता है लड़के चाहें कुछ भी करें उससे कोई मतलब नहीं होता है लेकिन लड़के ने अगर अपनी पसंद से किसी को चुल लिया अगर किसी को पसंद कर लिया तो अपना जान गवाएगी उसके माबाप आप ही उसकी जहान के दुस्ष्मन हो जाते हैं तो आप सोच ही कि बिहार में जब दोनों हिन्दो Filipino की साधी मुस्लिमंती और pak हिंदू तो लोग कहते हैं कि मुस्लिम लड़के हिंदूओं को फसाते हैं लब जिहाद करते हैं लेकिन यहां पर ऐसा मामला है कि धर्म से उपर जाती से उपर जाके पूरे गाउन ने इस लड़के और लड़की की साधी कराई जहां पर हिंदू लड़का था और मुस्लिम लड़की इस पे तो कोई नहीं बोलेगा कि लब जिहाद है या कुछ क्या है लेकिन आपको एक और खबर में बताती हुआ आज से कुछ दिन पहले स्वरा भासकर की साधी हुई थी कि हस्बन जो है उनके जो पती है वो मुस्लिम है तो प्रज्या सिंग ठाकुर जो है उन्होंने बोला बैदा मडर केस नहीं देखा सरदा कान नहीं देखा तुम्हारी भी हालत वही हो जाएगी तुम भी सूट केस में पाई जाओगी लेकिन अभी प्रज्या सिंग ठाकुर कहा है उनको देखने की जरूरत है कि जहां पे हिंदू मुस्लिम बीजेपी के जादत नेता हिंदू मुस्लिम कराने का काम करते हैं देश में नफरत फैलाने का काम करते हैं लेकिन यहीं एक और बिहार से ये प्यारा सा जोरा जिनोंने साधी किया है जाती से उपर जाके धर्म से उपर जाके तो आप लोग इस वीडियो पे क्या कहेंगे आप लोग इनसे खुस हैं या ना खुस हैं गाउवालों ने अच्छा किया बुरा किया गाउवालों को भी हिंदू मुसलिम करना चाहिए था गाओ वालोंने एक अच्छा संदेश दिया है जाती धर्म कुछ भी नहीं होती है अगर इंसान दूसरे इंसान से बात नहीं करेगा अगर उन दोनों की मानसिक्ता मिल रही है विचारधारा मिल रही है तो साधी करने में क्या दिक्त है मेरे हिसाब से तो उन्होंने कोई गलती नहीं किया और गाओंवालों ने एक नया मिसाल कायम किया है तो इस पूरे वीडियो पे आपकी क्या राया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए मिलते हैं अगली खबर के साथ तब तक के लिए धन्यवाद